कि असलाब लेकुम दिस इंगास बैटी वेलकम बैक मैं चनल उम्मीद करता हूं अला करम और फजल के साथ आप सब रुक्रीक होगे आज मेरा चूज कि अवर टापिंग इंटर्प्रेशन ऑफ ट्परेचर इसके अदर ने स्टेडी करना है कि कैसे हम ट्परेचर को एक्स्प् हीट में कैसे हीड दूसरी फार्मेर नेरजी के रिफ्ट में रमशर बशाज और विफाज़ए के वचा स्टेडी करने के लिए काहने हैट क्परेचर की वजाहिक करते हैं Justiceского काईशिक्शाएच्डा ऋप काति अश्प्रेशस्ट नाम करेंगे इंदी यहशिए वाइब हम इसको इनर्जी की फार्म करोड़ी करते हैं तो प्र प्र आप इसको ठीट और भाद में आप इसको थेमो डिनमिक्स याप इसकी तू होना है उसको भी आप बड़ी रसानी से स्टीड़ी कर सकते हैं इवन डैट आपने जो गैस ला प्रूफ करने है चार्डस ला है आपका ग्रांड ला है आपका वाइल ला है वो सारे ला भी इसी कॉंसेप्ट के बेस परादे जाके ग्रूफ होंगे तो सबसे पहले हम टम्प्रेचर और इनर्जी का रेलेशन स्टेडी करेंगे तो इसको स्टेडी करने के लिए सबसे पहले इसकी डेफिनेशन देखते हैं यहां डेफिनेशन कहले हैं इसका स्टेड़ में आपके अब इसको स्टेडी करते हैं उसकी रिजन ही होती है है कि अरिछी को बेक्षिशन कक्या बगाए उसके बाद हम वैसा करने की कोशिश केंता हुस्य करते लेकिन आप उसके चले जाते यह आपने परिशन रषा रजजार्र अच्छ कुछ भी प्रूफ करना हो अप उसके लिए हमेशा ए आई इडियल गयस की नहींगी नहीं ideal gas पर चीज़ी applicable करेंगे और बाद में वैसी real gases find करेंगे या आप दुसरे लफ़ों में ऐसा कहलें कि आप फिर वैसे experiment करने की कोशिशे करते हैं तो इसके तरह वो कह रहा है कि अगर आपके पास gas के molecules हों इसके ideal gas के उसकी जो average kinetic energy होगी वो basically directly proportion होगी उसके absolute temperature के its mean के जितनी gas के molecules की kinetic energy ज्यादा होती जाएगी उतनी ही उसकी उसका temperature भी increase होता रहेगा लेकिन कौन सा absolute temperature Kelvin वाला temperature तो कुछ points है यह जो आपका temperature की explanation study काने है उसमें आपके बात याद रखे कि यह pressure volume और nature of gas इन तीन चीज़ों पर dependent नहीं होगी अगर यहाँ पर आपके पास एक ऐसी condition हो यानि यहाँ आपके प्रेशर डिपेंडेंट है यूआपके वालियूम डिपेंडेंट है यूआपके गैस पर डिपेंड कर रही है वहाँ पर यह बाते आपकी अप्लिकेबल नहीं प्रॉपर हो पाएगी क्योंकि आप यहाँ पर एक आईडियल गैस ले रहे हैं तो आईडियल गैस के लिए यह वाले सिट्वेशन आपकी क्रियेट होगी तो इसकी मैथमेटिका डेरिवेशन की तरफ सत्य है क्योंकि हम यहाँ पर दो काम करने लगे हैं एक तो आप आईडियल गैस को लेकर चल रहें सेकंड़ी आप काइनटिक इनरजी को स्क्रटी करना चाहरे हैं इंदी खाम आफ टंप्रेच्चियर यहाँ तो सबसे पहले हमारे पास यहां पर दो चीज़े हैं एक हमने आइडियल गैसी क्वेशन पड़ी रही है अगर आप लोगों याद हो तो आइडियल गैसी क्वेशन कुछ इस परा सित्री पीवी इस इकल टू एन आर पी यह इसको जनल गैसी क्वेशन भी कहा जाता है यह कमिस्ट्री में जैना यूज होती है यह इसको आइडियल अब इसको आपकर उपका एक समाल N नमर ऑफ इवाएड़ पायर नुपर इसको यहां पर क्यूट करेंगे एक्शुली हमारे पास एक कॉंस्टेंट है हम इसको दूसरे कॉंस्टेंट के साथ मिक्सब करके एक बोल्ट स्पैक को नाम से जाना जाता है हम इस फार्म में करवाइट करेंगे ताब कि हमाली क्लिक्वेशन आसाथ आप इसको इस तरह भी यूज़ करने तो अप्रीक लिए लेकिन जब भी हम कोई इक्वेशन ड्राइफ कर रहते हैं हमारा मकसलत है उसके सिंप्लेस्ट फार्म को करना और यहां पर तो हमारा मकसल ही कुछ हो रहा है हमने इस बात को प्रूव करने है डिरेक्टली प्रपोर्शनल को कि यह जो टम्रेचर है और यह जो काइनेटिक इन इस तरह करेंगे चाहिए और टम्रेचर यह जगा पर पूठ हो सकते हैं माइक्रो लेवल पर बड़े लेवल पर आगे अगर आपने इनर्जी को स्टडी करना हो किसी गैस कि इनर्जी को स्टडी करना हो तो आप उसकी इनर्जी को स्टडी करने के बजास गर को स्टडी करने तो आप पो उसके इनर्जी भी इंडेस्टेंट हो जाएगी लेक्षिर के एंड पर यह बात बताऊंगा कि क्यूं वालिय और टम्परेचर यह वह बहुत हो सकते हैं लेकिन वालियम और टम्परेचर जाह पूर्ड नहीं हो पे वी इस इक्वल टू कैपिटल एंड डिवाइडिट पाइ अवोगेड़ नंबर आडी इसको मजीद सिप्लिफई करेंगे और इसको मजीद अब सिप्लिफई करेंगे तो हमारे पास कुछ इस तरह से कंडिशन बाजेगी यह एंड भी एक वेरियेबल है जबके आर और एल इसको मैंने बात किया इसको मैं एंड पर जाके डिटेल पर करता हूं किया है तो इनकी जगापर हम क्या पूटिक करेंगे हमने यहां पर अगर आप देखें तो इसकी वैलियू पूट की हुई है इसकी वैलियू बोल्स में इसको इस तरह से एक्वेशन बाजेगी पी वी इकवर डू एन के टी इसको हम एक्वेशन नमबर वन के यहीं पर चोड़ देंगे हमारी इस डेफिनिशन के अंदर सबसे पहली चीज़ थी आइडियल गैस तो हमने आइडियल गैस से एक एक्वेशन ड्राइब कर लिए इसके बाद हमारे पास एवरिज का इनर्जी का ना लिए लिए तो हमारी सीप्वेशन वे अप्सुल्ट इंपरिचर भी आ गया आगे फर्दर देखते हैं इसको अमने प्रूफ करने डिर्क्ली प्रपोर्शन होने को प्रूफ करना है तो एक हमारे पास और पास और आपको पिछला टॉपिक याद तो अपने प्रेशर ऑफ गया तो प्रेशव फड़ीशन यहाँ इसको आगे फर्दर एक्स्प्लेइंगे प्रेशर ऑफ गया सवाली इक्वेशन के अंदर कुछ इनर्जी आती है तो प्रेशर ऑफ गया सब्सक्राइब पीजिकर्ट दूबाए थ्री एंग वालियम इंटू काइन एक इनर्जी यह पास अबरीज ट्रासलेशनल का इनर्जी है यह साइट पर दो बार से वसी कलिए अबरेज को या मीन मैलियो को शो करते हैं तो आप इस एक्वेशन को थोड़ा से और फर्दर सिंप्लिफाइग कार्केस को इक्वेशन मान कहलें वह ज्यादा बेतर होगा आप इसको पी इक्व ब मक्वेशन नमीर 2 अगर कहा दो करें माई हैं दोनों एक्वेशन को पास क्कारे जो माई सुलनों करें कि एक्वेशन हमारे पास किस तरह की कंडिशन आनटेवगा यहां पर पास कुछ इस तरह से कंडिशन बन रही है और आप इस बात पर गोर करें तो यहां पर आपके पास कुछ इस तरह से कंडिशन बन रही है कि यहां पर सिर्फ आपके पास एक तरफ तरफ बाचिया है और इस तरफ टू बाए थ्री के इंटू एवरीज काइनेटी की लड़ी आपसे कह सकते हैं अब जो मैंने बात शुरू में की थी मैंने बात क्या की थी मैंने कहा था यह क्यों टंपरेचर जो ह अब और यहां पर था यह सारी के सारे खुत बहुत कॉंस्टैट आप लोहों ने इसको कॉंस्टैट नहीं बनाया जबकि जब आप वाइले जाए यहां चारदसदास्टढ़ सेड़ी करें वहां पर मशल मैं चारदसदास्म पर्जिए करता हूं जिसको उसको मैंने पहले न कि यही थी कि यहां पर हमें इन्हें प्रचान्ब करना पड़ा लेकिन यहां पर तो आपको पता है किसी भी एक्वेशन में से जब कॉंस्टेंट को खतम कर दिया जाए तो वह एक्वेशन रिलेशन पे रिलेशन यहां पर रहा है तो इसी के साथ हमारा यह टॉपिक प्रूफ भी हो रहा है और हमें इस इक्वेशन से था यहां पर नहीं बनाया है इस इक्वेशन से अगर आपने उसको स्टेडि करना हो मैक्रो नेवल पर जाके उसको इंडरस्तैंड करना हो मैکرو लेवल पर जाके तो वहां पर आप अगर उसके टमप्रेचर को ही स्टेड़ी कार लो तो बिल्कुल सेंप उस टमप्रेचर वाली कंडिशन को आप मदे नज़र रखते हो आपकी काईनेटिक इनर्जी बिस्टेड़ी अगर लाहन की तो आप जटते हो आपकी का तो आपाउन की काईna interactions आप मदे के तोς आपकी कार सेंगी काहा OK को आप में चलमप्रेचर रे रlında आतिस्कारा हो आपना सेंगी का झापकी का हमाना ।